तनाव के बावजूद भारत पाकिस्तान की सरहदे गाउं में बाबा दिलिप सिंग की मज़ार की शकत और शर्बत के लिए खासी विताबी है जम्मु संभा के सामा की अंतराष्टी सीमा से सटी बाबा की मज़ार की मिट्टी जिसे शक्कर और कुएं के पानी के लिए लोग हर साल उटसाहित रहते हैं दोनों पुलकों के लोगों में बाबा की मज़ार को लेकर खासी अस्था है दोनों तरफ बाबा की मज़ार पर मेला भी लगता है यह मज़ार दो हिस्सों में बठी है दरगा का एक हिस्सा पाक के गाउ स्यदवली में है और दूसरा भारत के चन्नी फत्वाल में गाउ स्यदवली में मेला साथ दिन पहले पारंपरेक्रीती रिवाजों से शुरू हो जाता है इस साल 17 जुन को मेले की तारिख को लिधारित किया गया है लेकिन रक्षा मंतराले की तरफ से शक्कर और शर्बत के आदन परदान पर कोई आदेश जारी नहीं हुआ पार्क में मेले की तारिख 21 जुन तै हुई है यह मेला देश के विभाजन से पहले से चला रहा है मटवारे के बाद भी पाक जनता उस जर्गा को मानती है जो कि भारत की हिस्ते में आ गई है दरगा की जलत पाने और सीमा की इस तरफ पाकिस्तान भीजे जाने वाले शक्कर और शर्बत की चार लाग लोगों को प्रतिक्ष रहती है न्यूज डेस्क दुर्णिया जाँ झाल झाल